दादी माँ के घरेलू नुस्खे समय निकाल कर ज़रूर सुने। पहला, दो पापड़ पाँच मिनट के लिए पानी में भिगो दें, फिर इस पानी को इडली के मिश्रण में मिला दें। इससे इडली स्पॉन्जी और मुलायम बनेगी। दूसरा, आइसक्रीम सर्व करने के पहले सर्विस चम्मच को गर्म पानी में डालें, आइसक्रीम सर्व करने में आसानी होगी। तीसरा, कप प्लेट पर चाय और कॉफ़ी के दाग हटाने के लिए एक गीले कपड़े पर कपड़े धोने वाला सोडा या नमक लगाकर धो लें, दाग साफ हो जाएंगे। चौथा, मटर के दाने सब्जी में डालने के बाद सिकुड़ जाते हैं। अगर आप चाहते हैं ऐसा ना हो तो उसके लिए मटर के दानों को पानी में एक चम्मच चीनी डालकर उबाल लें, फिर मटर को पानी सहित ग्रेवी में डालकर पकाएं। पांचवा, कांच के गिलास में गर्म पेय डालने से पहले स्टील का चम्मच डाल दें तो गिलास टूटने का खतरा खत्म हो जाएगा। छठा, आलू की कचौड़ियाँ बनाते समय यदि मसाले में थोड़ा सा बेसन मिला दिया जाए तो कचौड़ियाँ तलते समय फूटेंगी नहीं और खस्ता बनेंगी। सातवां, दूध का खोआ बनाते समय गैस की आंच तेज रखें और दूध हल्का सा गर्म होने के बाद इसे लगातार चलाते रहें। इससे दूध बर्तन की तली में जलेगा नहीं और खोआ सफ़ेद बनेगा। आठवां, कांटा चुभ जाने पर उस जगह बर्फ़ से सेकें, इससे वह स्थान सुन्न हो जाने पर कांटा आसानी से निकल सकता है। नौवां, पुराने आलू को उबालते समय पानी में नींबू का रस या जरा सी चीनी डाल दें तो उसका स्वाद बढ़ जाएगा और आलू सफ़ेद व भुरभुरे हो जाएंगे। दसवां, आलू का पराठा तो बच्चे और बड़े हर कोई खाना पसंद करता है। उनको और भी टेस्टी बनाना हो तो आप आलू के मिक्सचर में थोड़ी सी कसूरी मेथी डाल दें, इससे पराठा और भी लजीज बनेगा। ग्यारहवां, भिंडी, करेला और बैंगन की सब्जी बनाते समय आम के अचार का मसाला भरें, सब्जी में एक नया स्वाद आएगा। बारहवां, अंडों को जल्दी उबालने के लिए उन्हें प्रेशर कुकर में उबाल लें। तेरहवां, रायता बनाते समय कुछ लोग दही में सारी सामग्रियों के साथ नमक भी डालकर मिला देते हैं। ऐसा करने से रायता कुछ देर के बाद खट्टा हो जाता है। पहले सारी सामग्रियों को दही में मिलाकर रख लें और फिर परोसते समय रायते में नमक डालें। चौदहवां, यदि घर में फ्रिज ना हो तो अंडों को चूना मिले पानी में डुबोकर रखें। चूना कम मात्रा में ही डालें। अंडे 15 से 20 दिन खराब नहीं होंगे। पंद्रहवां, प्याज का अचार ख़त्म हो जाने पर बचे हुए सिरके में प्याज के टुकड़े काट कर डाल दीजिए। दो से चार दिन में स्वादिष्ट अचार तैयार हो जाएगा।
सोलहवां, अक्सर कई लोग सब्जी को स्वादिष्ट बनाने के लिए उसमें दही डाल देते हैं, लेकिन ध्यान रखें अगर आप सब्जी में दही मिला रहे हो तो दही को सब्जी में मिलाकर पहले उबाल लीजिए। इसके बाद सब्जी में नमक डाल के मिलाइए, क्योंकि उबाल आने से पहले सब्जी में नमक डालने से दही फट जाती है। सत्रहवां, आमलेट बनाते समय उसमें थोड़ा सा दूध और बेसन मिला दीजिए, आमलेट कुरकुरा बनेगा। अठारहवां, मुरब्बा बनाते समय चाशनी में एक से दो छोटी चम्मच नींबू का रस डालने से मुरब्बा स्वादिष्ट और टिकाऊ बनता है। दोस्तों, आपको हमारी ये जानकारी कैसी लगी और कौन सी जानकारी आपको सबसे अच्छी लगी, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। दोस्तों, यदि आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगे तो आप हमारी इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। यदि आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो आप हमारे फेसबुक पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें। तो दोस्तों, फिर मिलते हैं ऐसे ही ज़बरदस्त टिप्स के साथ नई वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। आप सभी अपना ख्याल रखना। आपका दिन मंगलमय हो।